दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों आपके लिए इस वीडियो में मैं टेस्ट सेट पेपर लेकर आया हूं। ये test set paper current affair general awareness के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से मिलकर बना है। चेक करिए आप कितना स्कोर गेन कर पाते हैं। साथ साथ इन्फॉर्मेशन भी है, दोपहर में 12 बजे Unacademy पर मेरी लाइव क्लास है। मेरी Unacademy पर होने वाली लाइव क्लास जो है फ्री लाइव क्लास है, तो आप सभी ज़रूर क्लास में जुड़िए और अपने दोस्तों को भी जोड़िए। Unacademy पर होने वाली दोपहर 12 बजे वाली क्लास की लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। लिंक पर क्लिक करके क्लास का नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, जिससे आपको क्लास शुरू होने का मैसेज आ जाए। दोस्तों मैंने अपनी प्रोफाइल लिंक भी शेयर कर दी है। अगर आप मुझसे पहली बार पढ़ रहे हैं तो Unacademy पर रोज पढ़ने के लिए आप मुझे फॉलो कर लीजिए, जिससे हर दिन की क्लास का नोटिफिकेशन हर क्लास का आपको मिलने लगे। अगर आपके मोबाइल में एप्लीकेशन नहीं है तो गूगल प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर लीजिए। गूगल प्ले स्टोर पर यह एप्लीकेशन आसानी से अवेलेबल है, इसको डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद में मोबाइल नंबर डालिए, रजिस्टर्ड करिए, ओटीपी आएगा। एप्लीकेशन जब चालू हो जाएगी तो मुझसे पढ़ने के लिए माई गोल्स मैनेज एग्जाम में जाकर आपको एग्जाम सेलेक्ट करना है। तो याद रखिएगा, मुझसे फ्री पढ़ने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ एसएससी एग्जाम सेलेक्ट करना है, क्योंकि मैं Unacademy पर एसएससी कैटेगरी में फ्री पढ़ाता हूं, इसीलिए आप एसएससी एग्जाम सेलेक्ट करिएगा। जैसे ही आप एसएससी एग्जाम सेलेक्ट करेंगे, आपसे वहां पर आपकी एप्लीकेशन को फ्री करने के लिए एक एनरोल कोड मांगा जाएगा और आपको कोड क्या एंटर करना है, AEGG, ये चार अक्षर का कोड है। एप्लीकेशन फ्री करने के लिए एनरोल कोड है, इसको एंटर करना है। जैसे ही आप इसको एंटर करेंगे, Unacademy की एप्लीकेशन तुरंत अनलॉक हो जाएगी और फिर आप मेरी हर क्लास को रोज Unacademy पर फ्री देख सकेंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई लिंक्स पर क्लिक करके और डायरेक्ट मेरी प्रोफाइल पर जाकर। तो चलिए दोस्तों अब हम टेस्ट शुरू करते हैं। Unacademy पर दोपहर 12 बजे वाली क्लास में समय से ज़रूर जुड़ जाइएगा और अपने दोस्तों को भी ज़रूर जोड़ लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्ट। दोस्तों सबसे पहला प्रश्न स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, निम्न में से वेद समाज का संस्थापक कौन है आपसे पूछा गया है। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा आचार्य केशव चंद्र सेन वेद समाज के संस्थापक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फांसीवाद या फासिज्म का उदय सर्वप्रथम किस देश में हुआ था? राइट आंसर क्या है? तो फांसीवाद या फासिज्म का उदय सबसे पहले इटली में हुआ था, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फिलीपींस देश निम्न में से किस महाद्वीप में पड़ता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो फिलीपींस जो है एशिया महाद्वीप में स्थित देश है, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से किस देश की राजधानी का नाम लीमा है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा लीमा इनमें से पेरू की राजधानी का नाम है, राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए पेरू की राजधानी लीमा कहलाती है, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा भारतीय बंदरगाह हुगली नदी से संबंधित है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो भारतीय बंदरगाह हुगली नदी से संबंधित इनमें से सही उत्तर हो जाएगा कलकत्ता प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है, ये रहा आपके सामने। बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना जिसको भीमा परियोजना के नाम से जानते हैं, ये कौन सी नदी से संबंधित है? सही उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? तो बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना भीमा परियोजना जो है पवना नदी से संबंधित है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से भारत के किस शहर को बगीचों का शहर कहा जाता है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। भारत के किस शहर को बगीचों का शहर कहते हैं? तो कपूरथला जो है भारत का बगीचों का शहर है। Next question, O T C I E अर्थात over the counter exchange of India के अंतर्गत जो कंपनियां होती हैं उनकी कितनी राशि सीमा तक कंपनियां सूचीबद्ध हैं? तो राइट आंसर है जो कंपनियां तीस से तीस लाख से पच्चीस करोड़ तक की राशि रखती हैं या इतने मार्केट कैपिटलाइजेशन की होती हैं एक प्रकार से कहा जाए तो वो इसके अंतर्गत रजिस्टर्ड होती हैं, सूचीबद्ध होती हैं ओ टी सी आई ई अर्थात over the counter exchange of India. Next question देखते हैं, पारा जो कि सामान्य टेम्परेचर यानी कि रूम टेम्परेचर पर द्रव अवस्था में रहता है वो कितने टेम्परेचर पर जमता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो पारा जो है माइनस थर्टी नाइन डिग्री सेंटीग्रेड पर जम जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से माइक्रोमीटर का आविष्कारक कौन है तथा इस उपकरण का आविष्कार किस वर्ष हुआ? तो माइक्रोमीटर का आविष्कार जो है विलियम कोजीन है और 1636 में इसका आविष्कार हुआ। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में पेंच टाइगर रिजर्व में हाल ही में कितने वर्षीय कॉलर वाली बाघिन की मृत्यु हो गई है? तो राइट आंसर हो जाएगा भारत में 16 वर्षीय बाघिन थी जो पेंच टाइगर रिजर्व की बाघिन थी और इसने 29 शावकों को जन्म दिया था, जो अपने आप में एक रिकॉर्ड है। इसकी मृत्यु हो गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से किस संगठन ने world employment and social outlook report जारी की है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो वर्ल्ड एम्प्लॉयमेंट और सोशल आउटलुक रिपोर्ट जो है श्रम संगठन ने जारी की है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस सरकार ने हाल ही में सुगंधित पौधों की खेती के लिए जागरूकता अभियान शुरू किया है? तो सुगंधित पौधों की खेती के लिए जम्मू कश्मीर सरकार ने जागरूकता अभियान शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस पुरस्कार से सम्मानित गरीबों की आवाज के रूप में याद की जाने वाली सामाजिक कार्यकर्ता शांति देवी का हाल ही में निधन हो गया? तो पद्मश्री पुरस्कार इन्हें मिला था, जिससे हाँ जिनका हाल ही में निधन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी टेलीकॉम कंपनी है जो यूपीआई ऑटो पे शुरू करने वाली पहली दूरसंचार कंपनी बन गई है? तो बार कोड स्कैन करके पेमेंट करने वाला जो यूपीआई ऑटो पे शुरू करने वाली पहली कंपनी रिलायंस जियो बन गई है। राइट आंसर हो जाएगा।
सर्वश्रेष्ठ फीफा फुटबॉलर पुरस्कार 2021 में किस खिलाड़ी को सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी के रूप में अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा रॉबर्ट लेवांडोव्स्की प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। फीफा का 2021 का सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी के अवार्ड से सम्मानित किया गया है। दुबई में अंतर्राष्ट्रीय लोक कला महोत्सव में कौन से राज्य की लावनी कलाकार सुमित भाले ने गोल्ड मेडल जीता है? तो दुबई में महाराष्ट्र की ये कलाकार हैं सुमित भाले, जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस देश ने हाल ही में पहला मेड इन अफ्रीका उपग्रह लॉन्च किया है? तो दक्षिण अफ्रीका ने हाल ही में पहला मेड इन अफ्रीका उपग्रह लॉन्च किया है। राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री तोशिकी कैफू का हाल ही में इक्यानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो तोशिकी कैफू का इक्यानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया, ये है जापान के। राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question देखते हैं, किस देश के पूर्व राष्ट्रपति इब्राहिम बाउबकर कीता का हाल ही में निधन हो गया? तो इब्राहिम बाउबकर कीता का हाल ही में निधन हो गया, ये है माली के राष्ट्रपति, पूर्व राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा द्वीप हिंद महासागर में स्थित नहीं है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो हिंद महासागर में ऑप्शन नंबर लुजोन द्वीप नहीं है, फिलिपाइन द्वीप समूह का हिस्सा है ये, राइट आंसर हो जाएगा। भारत के किस राज्य में जनजातीय जनसंख्या का प्रतिशत सबसे अधिक है? तो जनसंख्या प्रतिशत सबसे अधिक जो है मिजोरम में है, राइट आंसर हो जाएगा। भारत में संसद के दोनों सदनों में शून्यकाल का समय कितने समय से कितने बजे तक तय है, जिसकी समय सीमा एक घंटा है? राइट आंसर क्या है? तो ये समय दोपहर 12 बजे से 1 बजे तक का समय तय है, एक घंटे का शून्यकाल होता है। लंबाई के लिए एसआई मात्रक का मूल मात्रक क्या है? तो एसआई सारणी में लंबाई का मूल मात्रक जो है मीटर है, राइट आंसर हो जाएगा। एक सामान्य शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा का परसेंटेज कितना होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सामान्य शरीर में ऑक्सीजन जो है पैंसठ परसेंट तक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस पदार्थ में सिट्रिक अम्ल होता है जिस कारण से स्वाद में खट्टापन आता है? तो नींबू में जो है सिट्रिक अम्ल होता है जिसके कारण स्वाद में खट्टापन आता है। किसका प्रयोग बिल्डिंग के काम में किया जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो वेल्डिंग के काम में वाटर गैस का प्रयोग करते हैं, सही उत्तर हो जाएगा। एक किलोग्राम शहद में कितनी कैलोरी ऊर्जा मिलती है? तो एक किलोग्राम शहद में लगभग 3500 कैलोरी ऊर्जा मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा दिवस प्रत्येक वर्ष 12 मई को मनाया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर नर्स दिवस 12 मई को मनाया जाता है। किसके याद की, किस दिन, किसको याद करके इस दिन नर्स दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं, बताइए ज़रा। हिंदी फिल्म लगान को किस वर्ष ऑस्कर के लिए नामांकित किया गया था? तो सन 2001 में ऑस्कर के लिए हिंदी को नामांकित किया गया था। तो दोस्तों ये था टेस्ट, क्या स्कोर रहा ज़रूर शेयर करिएगा और 12 बजे Unacademy की क्लास में ज़रूर जुड़ जाइएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, फॉलो करने के लिए भी लिंक दे दिया मैंने, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, चेक कर लीजिए। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, 12 बजे Unacademy पर मिलते हैं। Thank you so much, thank you.